जबलपुर नगर निगम के सहायक स्वास्तादिकारी अनिलकुमार जैन पर बाइक सवार यूको ने अचानक हमला कर दिया और उन्हें चाकू मार कर बुरी तरह से घायल करके फरार हो गए गायल अनिलकुमार जैन को जिला अस्पताल में दाखिल कराया गए अनिलकुमार जैन नगर निगम में सहायक स्वास्तादिकारी के पड़ पर तैनात हैं वे नगर निगम के सामने से गुजर रहे थे कि तब भी बाइक पर सवार तीन युवक आए और उनमें से एक युवक ने चाकू निकाल कर उन पर हमला कर दिया मैं उन्होंने बचने का प्रियास किया जिस वज़े से उनके शरीर पर चाकू लगने की बजाए उनकी बाह पर चाकू लगते ही खून बहने लगा इसी बीच उनके द्वारा शोर मचाए जाने पर आसपास के लोग जमा हो गए जिस वज़े से हमला करने वाले युवाग मौके से फरार हो गए हमला वर मुपर मास्क लगाए हुए थे और सर पर कपला बांधी हुए थे जिससे उनकी पहचान करना मुश्किल हो गया है गायला निलकुमार जैन को तुरंद जिला अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया गया है इधर सूचना मिलने पर उम्ती थाना परभारी SPS बगेल जिला अस्पताल पहुँचे और उन्होंने गायला निलकुमार जैन से घटना करम की पूरी जानकारी ली और अग्यात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर उनकी तलाश शुरू कर दी है गायला निलकुमार जैन ने बताया कि उनका किसी से कोई विवाद नहीं है हम लोग नगर निगम से जो है गेट से बाहर में स्रीकर्शना टाकिज के सामें तक थीन लोग चाय पीने गए था वहाँ से चाय पीके लोट रहे थे तो तीन पत्ती के तरफ से दो लड़के वाइक पे थे तो एकदम आके थोड़ा सा उनने गाली धीमी की और हम सोचे कि यह शरावरा पी रहे हैं तो लड़करा से गए और जैसे हमको हम समझे हैंडल लगा तो हम सोचे के हैंडल लग जा तो हम पकड़ के रह गए हमारे बाजिवाले साथ वाले ने ऐसा उम्ला नहीं भी आपको तो बन्द गर रहा है जैसे हमने हाथ जैसे पकड़े थे तो देखा तो खून था देखा कि चाकुमार जब तक उनने देखा थोड़ा गाड़ी से लो थी जब तक तो देखा शेर में लाल से कप्ड़े बांदा है और मास्क लगाया था और चौपाटी के तरह मुड़ गया यह गट अनिल कुमार जैंगे अनिल कुमार जैन साइक स्वास्त अधिकारी नगर निगम जावलपूर के चाय पीके नगर निगम की और अपने आफिश जा रहे थे उनके बगाद से एक मोटर साइकल बिना नमबर के निकली जो पीछे बैठे गड़के ने बाएं हाथ में बुजा में चाकुमार दिया जिस अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चैनल पिलिस वीरो करेट्स निउस को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नमबर है 9039011886 एवं 9770229999